तो डियर स्टूडेंट्स, अगर आपको नहीं पता कि articles क्या होते हैं, articles के कितने टाइप्स हैं, articles का क्या यूजेज है, तो इस वीडियो को देखने के बाद मैं आपको यकीन देता हूं कि आपके माइंड में ऐसा कोई भी क्वेश्चन बाकी नहीं रहेगा। So without wasting our time, let's start the video.
तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि articles कितने होते हैं। तो फ्रेंड, तीन articles होते हैं, first a, second an and last the. और ये तीन articles दो कैटेगरी में डिवाइडेड है, first indefinite articles and second definite articles.
और जो indefinite articles होते हैं उनमें दो articles होते हैं, फर्स्ट अ, सेकंड एन। और इनको indefinite article इसलिए कहा गया है क्योंकि इसका जो यूजेज है वो किसी पर्टिकुलर चीज़ के लिए नहीं होता। जैसे कि हो गया अ डॉक्टर, ये किसी अ डॉक्टर यानी किसी भी डॉक्टर के लिए कह सकते हैं, ठीक है, किसी पर्टिकुलर के लिए नहीं कहते, जनरली यूज़ करते हैं। जैसे कि अ डॉक्टर, ये किसी पर्टिकुलर डॉक्टर के लिए नहीं यूज़ किया गया है, अ डॉक्टर जनरली यूज़ किया है, कोई भी डॉक्टर, ठीक है। ऐसे ही दैट इज़, दैट इज़ भी जनरली यूज़ करते हैं, एनी डॉक्टर यानी कि कोई भी डॉक्टर, किसी पर्टिकुलर डॉक्टर के बारे में नहीं मेंशन किया गया है। तो ऐसे articles को हम indefinite articles बोलते हैं। तो फ्रेंड, जो दूसरा टाइप ऑफ articles है वो है definite articles. The definite article है और ये जो होते हैं ये किसी पर्टिकुलर पर्सन के लिए, किसी पर्टिकुलर चीज़ के लिए यूज़ होते हैं।
तो कोई भी पर्टिकुलर चीज़ हो उसके साथ जो हम article लगाएंगे वो definite article लगाएंगे। जैसे कि हो गया ही शादी डॉक्टर, इसकी मीनिंग ये है कि इसने कोई पर्टिकुलर डॉक्टर देखा, तो किसी भी पर्टिकुलर चीज़ के साथ हम जो article यूज़ करेंगे वो definite articles होगा, द definite article है। तो फ्रेंड्स, अब पढ़ते हैं यूजेज ऑफ articles.
तो फ्रेंड्स, जो definite articles होते हैं वो singular countable nouns, plural countable nouns and uncountable nouns के साथ यूज़ होते हैं। जैसे कि the book, the books, the milk. The milk uncountable noun है। अगर आपको अनकाउंटेबल और काउंटेबल nouns के बारे में नहीं पता तो इस वीडियो को देखने के बाद मैं आपको एक डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देता हूँ, वो आप लाजमी से देख लेना इस वीडियो के बाद।
तो फ्रेंड्स, जो indefinite articles होते हैं वो सिर्फ सिंगुलर काउंटेबल nouns के साथ यूज़ होते हैं, जैसे कि a book, an orange, a girl.
तो फ्रेंड्स, वंस अगेन मैं आपको बता रहा हूँ कि जो definite articles होते हैं वो singular countable nouns, plural countable nouns and uncountable nouns के साथ यूज़ होते हैं। और जो indefinite articles हैं वो सिर्फ सिंगुलर काउंटेबल nouns के साथ यूज़ होते हैं। तो इसके मज़ीद एग्जाम्पल्स देखते हैं।
जैसे कि फ्रेंड्स, मैंने आपको पहले ही बताया अ एंड एन दोनों indefinite articles हैं, ठीक है। और इनके जो यूजेज है अक्सर स्टूडेंट करते हैं वो गलत करते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, चलें मैं आपको इसका कॉन्सेप्ट क्लियर कराता हूँ, क्योंकि कॉन्सेप्ट इज़ पावर। अगर आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ जाता है तो आप इजीली इसका करेक्ट यूज़ कर सकते हैं। आपको इसका रट्टा नहीं लगाना, आपको कॉन्सेप्ट समझना है, क्योंकि कॉन्सेप्ट इज़ पावर। तो डियर स्टूडेंट, चलते हैं अ और एन का कहाँ पर यूज़ होता है। तो डियर स्टूडेंट, जो अ और एन का यूजेज होता है वो साउंड के मुताबिक होता है।
जब कोई वोवेल साउंड हो स्टार्टिंग में तो वहाँ पर हम एन यूज़ करेंगे। जैसे कि मैंने यहाँ पर डिफाइन किया है, the choice between a and an is determined by sound. Before a word beginning with a vowel sound an is use. इसका मतलब ये हुआ कि हम जो चॉइस करते हैं अ और एन की, वो हम साउंड के मुताबिक करते हैं। जब कोई वोवेल साउंड आ जाता है बिगनिंग में, वहाँ पर हम एन यूज़ करते हैं। जैसे कि एन एनिमी हो गया, एन ऑरेंज हो गया, एन ऑनेस्ट हो गया। यहाँ पर देखें वोवेल साउंड स्टार्टिंग में है, ठीक है, इन अल्फाज के साथ वोवेल स्टार्टिंग में है, तो यहाँ पर देखें हमने क्या यूज़ किया, एन यूज़ किया है। तो फ्रेंड्स यही तो रूल है, इसको तो आपको समझना है। जब कोई वोवेल साउंड आए तो वहाँ पर हम एन यूज़ करेंगे। तो फ्रेंड्स आप एन का तो यूजेज समझ ही गए, अब पढ़ते हैं अ का यूजेज। तो फ्रेंड्स अब हम पढ़ते हैं हम अ कहाँ पर यूज़ करते हैं। तो friends before a word beginning with a consonant sound a is use, यानी कि जब किसी Noun का कॉन्सोनेंट साउंड से उसका प्रोनाउंसिएशन स्टार्ट हो वहाँ पर हम अ यूज़ करेंगे।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखें a boy, a woman, a yard, a horse, a hall, a university, a union, a European. तो डियर स्टूडेंट्स यहाँ पर देखें, यहाँ पर जो हमने नाउन्स यूज़ किए हैं वो कॉन्सोनेंट साउंड से स्टार्ट हुए हैं। तो जब कॉन्सोनेंट साउंड से कोई Noun स्टार्ट होगा वहाँ पर हम अ का यूजेज करेंगे, वहाँ पर जो हम आर्टिकल यूज़ करेंगे वो अ का यूज़ करेंगे। तो फ्रेंड्स अब आपके माइंड में ये होगा कि अ यूनिवर्सिटी कैसे होगा, अ यूनियन कैसे होगा, अ यूरोपियन कैसे होगा, क्योंकि ये तो वोवेल वोवेल वर्ड से स्टार्ट हो रहे हैं, यहाँ पर तो हमें एन यूज़ करना चाहिए, मगर यहाँ पर हम अ यूज़ क्यों कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स मैंने आपको पहले भी बताया कि आप वोवेल साउंड को देखें, वोवेल वर्ड्स को ना देखें। तो फ्रेंड्स चलें आपके इस डाउट को भी हम क्लियर कर देते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखें university, union, European consonant sound से स्टार्ट हो रहे हैं। U Y U U U से स्टार्ट हो रहे हैं, तो ये कॉन्सोनेंट साउंड से स्टार्ट हो रहे हैं, इसलिए हमने अ यूज़ किया है। तो गाइस अब आपके माइंड में ये होगा कि अम्ब्रेला भी यू से स्टार्ट हो रही है, यूनिवर्सिटी भी यू से स्टार्ट हो रही है। यूनिवर्सिटी के साथ हमने अ यूज़ किया है, अम्ब्रेला के साथ हमने एन यूज़ किया है, वो क्यों किया है, तो इसको भी जानने के लिए आप देखते रहिए ये वीडियो, क्योंकि इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आपके माइंड में कोई भी डाउट बाकी नहीं रहेगा।
अब देखें अम्ब्रेला के साथ हमने एन इसलिए यूज़ किया है क्योंकि ये वोवेल साउंड दे रहा है। अम्ब्रेला देखें अ का यूज़, अ का साउंड दे रहा है, तो इसलिए हमने एन यूज़ किया है। यूनिवर्सिटी यू का साउंड दे रहा है, why you का साउंड दे रहा है, इसलिए हमने अ यूज़ किया है। तो फ्रेंड्स मैं आपको अब ऐसी ट्रिक दे रहा हूँ जिसके थ्रू आप ये इजीली डिफाइन कर सकते हैं कि अ कहाँ पे यूज़ होता है और एन कहाँ पे यूज़ होता है। तो फ्रेंड्स अब देखें जब कोई उर्दू का लेटर अलीफ, अलीफ मंदा और ऐन से स्टार्ट हो, वहाँ पर आप आंखें बंद करके एन का यूज़ कर लें।
तो फ्रेंड्स इसके बाद हम पढ़ते हैं definitearticles का यूज़। तो फ्रेंड्स definite article the ही है, एक ही है definite article, वो द है। तो अब इसका यूजेज देखते हैं। तो यूजेज इसका है when we talk about a particular person I thing और वन ऑलरेडी रेफर टू, यानी कि जब हम किसी पर्टिकुलर पर्सन या किसी पर्टिकुलर थिंग के बारे में बात करते हैं या किसी ऐसी चीज़ के बारे में बात करते हैं जिसका पहले हमने जिक्र किया हो, उसके साथ हम जो article यूज़ करते हैं वो definite article यूज़ करते हैं। तो फ्रेंड्स अब देखते हैं एग्जाम्पल्स को। The book you want is not available, यानी कि जो बुक आप चाहते हैं, यानी कि जिस बुक के बारे में आपने पहले ही कोई जिक्र किया है वो बुक नहीं है, तो इसलिए हमने बुक के साथ definite article यूज़ किया है, द बुक। अब जो नेक्स्ट एग्जांपल है वो है let's go to the park, which park, the park in this town, यानी कि वो पहले उसके बारे में जिक्र कर चुके हैं या कोई पर्टिकुलर पार्क है। The girl cried, the girl already talked about, यानी कि उसके बारे में पहले ही आपने जिक्र किया है, वो गर्ल क्राई कर रही है, वो गर्ल रो रही है। तो फ्रेंड्स जो second usage of definite article है वो ये है कि when a singular noun is mean to represent a whole class, यानी जब कोई सिंगुलर Noun पूरे क्लास को रिप्रेजेंट करे तो उसके साथ भी हम जो article यूज़ करेंगे वो indefinite article होगा, द यूज़ करेंगे। जैसे कि the cow is a useful animal. तो डियर स्टूडेंट्स यहाँ पर नोट करें कि जो द काउ है वो पूरे क्लास को रिप्रेजेंट कर रहा है, काउ सिंगुलर Noun है और पूरे क्लास को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो इसके साथ हम जो article यूज़ करेंगे वो definite article होगा। The rose is the sweetest of all flowers, ये भी जो रोज़ है वो अपने क्लास को रिप्रेजेंट कर रहा है। सिंगल Noun पूरे क्लास को जब रिप्रेजेंट करे वहाँ पर हम definite article यूज़ करते हैं।
और जो दूसरा यूजेज है article द का, वो प्रॉपर nouns के साथ है, प्रॉपर नेम्स के साथ है। जैसे कि ओशंस में Pacific Ocean, the Pacific Ocean, the Black Sea, तो ये प्रॉपर नेम्स हैं, इसके साथ भी हम द यूज़ करते हैं। ऐसे हम रिवर्स हो गए, the Ganga, the Nile, the Indus, ये प्रॉपर नेम्स हैं, इसके साथ भी हम article जो यूज़ करेंगे वो definite article होगा। ऐसे हम प्रॉपर कैनाल्स, जैसे कैनाल्स हो गए, डिसर्ट्स हो गए, ग्रुप्स ऑफ आइलैंड्स हो गए, माउंटेन रेंजेस हो गई, उसके साथ हम जो article यूज़ करते हैं वो definite article यूज़ करते हैं। उसके अलावा जो फ्यू कंट्रीज़ हैं उसके साथ भी हम द यूज़ करते हैं। वो कौन से कंट्रीज़ हैं, किन के साथ हम यूज़ करते हैं, देखते हैं अब। A very few names of countries which includes words like republic and kingdom. वो कंट्री जिसके साथ हम रिपब्लिक, जिनके साथ रिपब्लिक या किंगडम लगा हुआ हो, उसके साथ हम द यूज़ करते हैं। For example the Islamic Republic of Pakistan, यहाँ पर देखें रिपब्लिक यूज़ किया हो इसलिए हमने द यूज़ किया है, the Islamic Republic of Pakistan. The United Kingdom, यहाँ पर किंगडम यूज़ किया है तो यहाँ पर हम द यूज़ करेंगे।
उसके अलावा कुछ सर्टन बुक हो गई, जैसे कि द होली कुरान, द रामायण, और before names of things unique for their kind, जैसे कि the sun, the sky, the ocean, the sea, the earth. इसके अलावा जब हम सुपरलेटिव डिग्रीज यूज़ करते हैं उसके साथ भी हम आर्टिकल जो यूज़ करते हैं वो द होता है, जैसे कि द डार्केस्ट, द बेस्ट। और जो नेक्स्ट यूजेज ऑफ द है वो ऑर्डिनल्स के साथ हम यूज़ करते हैं, विद ऑर्डिनल्स, जैसे कि he was the first man to arrive. तो ये ऑर्डिनल्स है, फर्स्ट सेकंड थर्ड, इसको हम ऑर्डिनल्स नंबर कहते हैं, तो इसके साथ भी हम द यूज़ करते हैं। इसके अलावा जो definite article है वो बिफोर म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट के साथ भी हम यूज़ करते हैं, जैसे कि he can play with flute. उसके अलावा the before an adjective and the noun is understood. तो फ्रेंड्स अगर आपको Adjective के बारे में नहीं पता तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देता हूँ, वो वीडियो आप ज़रूर देखें तो आप समझ जाएंगे Adjective क्या है। तो एग्जाम्पल देखते हैं, the poor are always with us, यहाँ पर Adjective के साथ हमने द यूज़ किया है और Noun भी अंडरस्टूड है। और इसके अलावा before a noun with emphasize to give the force of a superlative, जैसे कि the verb is the word.
और उसके अलावा as An adverb with comparative, जैसे कि the more the merrier, the more they get the more they want. तो फ्रेंड्स अब तक जो हमने सीखा वो सिर्फ articles के बारे में था।
अगर आप parts of speech सीखना चाहते हैं तो मैंने जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दी है वो लाजमी से देख लेना।